Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम एनएमसी के नोटिस के बारे में बात करेंगे और वेस्ट बंगाल के counseling शेड्यूल के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम एनएमसी के नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं। तो mbbs course academic year 2021 के स्टार्टिंग डेट को लेकर एनएमसी ने एक नोटिस दिया है, जिसमें यह कहा गया है कि एकेडमिक ईयर 2021 के लिए mbbs course 14 फरवरी 22 से स्टार्ट होंगे। इसको लेकर काफ़ी स्टूडेंट परेशान हैं और उनको टेंशन हो रही है कि अगर उनका admission लेट होगा और सेशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा तो क्या वे पीछे तो नहीं रह जाएँगे, क्योंकि 14 फरवरी तक first round के admission ही कंप्लीट हो पाएँगे। अभी second राउंड और mop up राउंड तो बाकी ही हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि इसके बारे में मैं आपको रियलिटी बता देता हूँ। तो देखो, इसमें दो चीजें होती हैं, एक होता है ऑन पेपर और दूसरा होता है ऑन ग्राउंड। मतलब यह है कि ऑन पेपर आपका सेशन 14 फरवरी 22 से स्टार्ट हो जाएगा, मगर ऑन ग्राउंड ये second राउंड के admission के बाद ही होने की संभावना है। उसके बाद फुल क्लासें स्टार्ट होंगी और mop up व स्ट्रे में admission लेने वाले स्टूडेंट भी उसको मैनेज कर लेंगे, यानी course कवर कर लेंगे। बाकी फर्स्ट ईयर में सबसे ज़्यादा ध्यान डाइसेक्शन जैसे प्रैक्टिकल पर दिया जाता है। एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी तीनों सब्जेक्ट आप खुद कवर कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट जिन्होंने 19-20 में admission लिया है, उनके नए करिकुलम के अनुसार आर एस फोर सिलेबस है, वो, वो भी बी डी चौरसिया जैसी बुक से खुद को स्टडी करके ये सिलेबस कवर करते हैं। तो इसमें आपको ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ये सब manage हो जाएगा। ऑन ग्राउंड अभी तक ये देखा गया है कि फर्स्ट मंथ में इतनी ज़्यादा स्पीड से सिलेबस नहीं करवाया जाता है और शुरू-शुरू में तो सिलेबस स्टूडेंट के समझ में भी कम आता है और उसको स्कूल लाइफ से medical college लाइफ चेंज करने में एक दो महीने का समय तो लग ही जाता है। MBBS आर एस फोर जो नया करिकुलम आया है 2019 के बाद लागू हुआ है, अगर उसका हम सिलेबस पर एक नज़र डालें तो ये 54 मंथ का सिलेबस है, जिसमें 1 मंथ इसमें फंडामेंटल course है और जो फाइनल प्रोफेशनल है, लास्ट ईयर का जो फाइनल ईयर है, उसमें 2 महीने उसमें अदर एक्टिविटीज़ के लिए रखे गए। तो ये 3 महीने तो आराम से कवर हो सकते हैं और इसको एनएमसी ने कवर भी किया है। इसके अलावा कुछ समय जो आपके वैकेशन हैं उससे रिड्यूस किया गया है, तो वो भी समय आपका कवर हो जाएगा। तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। इन सब बातों का निचोड़ यही निकलता है कि आपको ज़रा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैंने ऑन ग्राउंड आपको रियलिटी बता दी है। अब हम बात करेंगे वेस्ट बंगाल के registration के बारे में। तो वेस्ट बंगाल का जो registration की लास्ट डेट है वो फाइव फरवरी ट्वेंटी टू है। इसके बाद में जो चॉइस फिलिंग का जो टाइम है वो तीन फरवरी से लेकर के छः फरवरी तक रखा गया है और आठ फरवरी को रिजल्ट आ जाएगा। तो ये first round का शेड्यूल है। second राउंड का शेड्यूल भी आप यहाँ देख सकते हैं। शेड्यूल राउंड, शेड्यूल दिया गया है इसमें second राउंड का और mop up तक का भी शेड्यूल दे दिया गया है। तो अगर आप वेस्ट बंगाल में admission लेना चाहते हैं तो इसके अकॉर्डिंग अपना registration कर दें। तो ये जानकारी थी एनएमसी के नोटिस के बारे में और वेस्ट बंगाल के शेड्यूल के बारे में। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई जानकारी में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।